गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे chapter number two in O H P, okay, oil hydraulic and pneumatics में। ओके, तो चैप्टर नंबर टू में बेसिकली है क्या, पूरा सिलेबस में थोड़ा डिस्कस करता हूँ आपके साथ। चैप्टर नंबर टू है क्या, system components, okay, hydraulic oils, fluid properties and filters, इसके बारे में हम लोग सब कुछ पढ़ेंगे। सिस्टम कंपोनेंट्स यानी सिस्टम में कौन से कौन से कंपोनेंट होते हैं, उसका कौन सा कौन सा symbols है, वो सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, hydraulic ऑयल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, फ्लूइड प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे, फ्लूइड की क्या क्या प्रॉपर्टी है, फ्लूइड में क्या क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए। ओके, देन फ्लूइड, अगर फ्लूइड है तो उसके लिए फिल्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो फ्लूइड फिल्टर्स के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। ओके, तो सिलेबस में मेन सबसे पहले हम लोग बात करें सिस्टम कंपोनेंट्स की। ओके, हम लोग बात करेंगे आज। Okay, then hydraulic oils, fluid properties and filters. Okay, hydraulic and pneumatic symbols, symbols के बारे में बात करेंगे हम लोग आज। ओके, तो ये symbols कौन से कौन से तरीके के होते हैं आज ये डिस्कस करेंगे। Okay, as per I S O and N C. Okay, तो समझो कि कौन से कौन से symbols hydraulic system में यूज़ हो रहा है वो आज हम लोग देखो। Hydraulic में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे लाइक पंप एंड कंप्रेसर्स है, पंप एंड कंप्रेसर्स है, नेक्स्ट hydraulic मोटर्स है, ओके, Pneumatic मोटर्स है। Hydraulic एंड Pneumatic में कौन से कौन से कंपोनेंट यूज़ हो रहे हैं, ओके, उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो Pneumatic मोटर्स है, ओके, सिलेंडर्स का यूज़ हो रहा है, ठीक है, देन वाल्स की बात हो रही है, ओके, देन समझो कि वाल्स बहुत सारी जगह पे यूज़ होते हैं, ओके, देन फ्लो कंट्रोल्स में बहुत सारे डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है। ओके, देन समझो कि बात करें आगे उसके बारे में, एक्यूमेटर्स यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे बहुत ही कंपोनेंट यूज़ हो रहे हैं यहाँ पे Hydraulic में। ओके, तो समझो इंटेंसीफायर का यूज़ हो रहा है, ये सब चीज़ों का यूज़ हो रहा है, बहुत सारी चीज़ों का, ठीक है। तो ये सब चीज़ें समझो hydraulic सर्किट जो है उसमें हम लोग ड्रॉ कैसे करें। अगर समझो कोई भी hydraulic सर्किट है तो उसके क्या क्या symbols होते हैं। अगर हम लोग सर्किट ड्रॉ कर रहे हैं, बराबर, जैसे इलेक्ट्रिकल सर्किट है तो इसको रेजिस्टेंस बोलते हैं, इसको <clears throat> ओके, इसको स्विच बोलते हैं, ऐसे ऐसी सब सिस्टम से हम लोग जान सकते हैं कि भाई ये इलेक्ट्रिक सर्किट क्या कहना चाहती है, ठीक है, कि ये इसमें कितने रजिस्टर्स है, कितने ये है, कैपेसिटर्स का ये सिंबल है, ये सब चीज़ें समझो बैटरी के लिए हम लोग ऐसे यूज़ करते हैं, प्लस माइनस, बराबर, ऐसा सब कुछ यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही hydraulic सर्किट में बहुत सारे symbols यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, तो वो सिंबल के बारे में हम लोग जानेंगे आज, ठीक है। तो सबसे पहले ओके हम लोग डिस्कस करेंगे hydraulic and pneumatic symbols as per ISO. Okay, ISO की सिस्टम से hydraulic pneumatic सर्किट डिज़ाइन कैसे होती है, ठीक है। तो अभी सबसे पहले बात करेंगे हम लोग सब फर्स्ट पंप्स एंड कंप्रेसर के बारे में। तो पंप एंड कंप्रेसर को कैसे हम लोग सर्किट में डिफाइन करेंगे। ओके, सर्किट में हम लोग कैसे उसको फाइंड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यूनिडायरेक्शनल एंड फिक्स्ड डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे। सबसे पहले unidirectional and fixed displacement. Unidirectional यानी कोई भी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे फिक्स है कि भाई कोई भी जगह पे फिक्स डिस्प्लेसमेंट कर रहा है। ओके, तो इसका सिंबल ये, ये हम लोगों को याद रख लेना है सब, ये हमको रट लेना है ये symbols, बराबर। सिर्फ ध्यान रखना है कि भाई hydraulic पंप है तो पंप के लिए राउंड सिंबल, बराबर, ये अगर उसकी डायरेक्शनल फिक्स है, यूनिडायरेक्शनल है और फिक्स डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट फिक्स है, बराबर, तो ये इसका सिंबल है। ये सिर्फ ये hydraulic पंप के लिए ये सिंबल है। ओके, और न्यू एयर कंप्रेसर के लिए सिर्फ ब्लैंक। ओके, उस ये इसमें समझो डिफरेंस ये है hydraulic और एयर कंप्रेसर, यानी ये Pneumatic है। <clears throat> ओके, hydraulic पंप के लिए डार्क सिंबल है और Pneumatic के लिए ये खाली है, ब्लैंक है। ओके, तो ये समझ में आ गया। Okay, then bidirectional and fixed displacement. Okay, then second one है वो है bidirectional and fixed displacement. Okay, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे अभी। ओके, ये है bidirectional and fix displacement के बारे में। ओके, ये सेकंड सिंबल जो है बराबर, ये है वो है bidirectional and fixed displacement, bidirectional. Okay, तो यहाँ पे क्या है, सेम सिंबल सेम ही रहेगा, बराबर। Hydraulic पंप के लिए कौन सा सिंबल है, ये पंप का सिंबल है। ओके, डायरेक्शनल यहाँ पे बाई है, यानी दो जगह पे डायरेक्शन, डायरेक्शनल है, बाई डायरेक्शनल यानी दो डायरेक्शन में, टू, टू डायरेक्शन। ओके, तो यहाँ पे टू डायरेक्शन दिख रही है हमको। ओके, एंड डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे अगेन फिक्स है, तो उसके लिए डार्क, ये किसके लिए, एयर कम सॉरी hydraulic पंप के लिए ये है, और एयर कंप्रेसर के लिए ये ब्लैंक रहेगा, again same system. Okay, then अभी थर्ड वन जो है वो है यूनिडायरेक्शनल। ओके, तो वो है unidirectional, okay, and variable displacement. Okay, तो यहाँ पे डायरेक्शनल के लिए सेम और वेरिएबल डिस्प्लेसमेंट के लिए एक एरो दिया गया है। ओके, कि यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कहीं पे भी समझो वेरिएबल है ऐसा, ठीक है, वो फिक्स नहीं है ऐसा डिस्प्लेसमेंट, बराबर, उसके लिए सेम सिस्टम दोनों के लिए, बराबर। यहाँ पे डार्क रहेगा और यहाँ पे ये जो है वो ब्लैंक रहेगा। ओके, ठीक है, तो ये बात कर रहे हैं हम लोग hydraulic पंप और एयर कंप्रेसर के बारे में। ओके, ओके, अभी <clears throat> फोर्थ वन जो है वो है वो है bidirectional and variable displacement. Okay, ये सब जान लेना है, सिर्फ ये सिर्फ नॉलेज के लिए वैसे, बराबर, कि अगर ऐसा कोई सिंबल है तो वो hydraulic पंप है या तो फिर वहाँ पे एयर कंप्रेसर है, दोनों, यानी ये सिंबल से, सिंबल के कारण हमको समझ में आएगा सर्किट में कि भी ये एयर कंप्रेसर है या तो फिर hydraulic पंप है। ओके, तो यहाँ पे जो फोर्थ वन जो है वो है Last one bi directional and variable displacement okay तो बाई डायरेक्शनल के लिए हमारे पास यहाँ पे सिंबल था ही ऑलरेडी ये वाला बाई डायरेक्शनल ओके और देन वेरिएबल डिस्प्लेसमेंट के लिए एरो ठीक है? तो यहाँ पे ये ये सिंबल बन गया ऑटोमेटिकली ओके ठीक है? तो ये सब है air pump sorry hydraulic pump के लिए देन एयर कंप्रेसर के लिए ये सिंबल है ओके तो ये थोड़ा सा हम लोगों ने पंप एंड कंप्रेसर के सिंबल्स के बारे में जान लिया ओके अभी नेक्स्ट जो है, बराबर, वो है hydraulic motor and pneumatic motor के बारे में ओके अभी नेक्स्ट जो है वो है Hydraulic मोटर और Pneumatic मोटर के बारे में ओके ओके तो यहाँ पे सबसे पहले, बराबर यूनिडायरेक्शनल एंड फिक्स स्पीड उसके बारे में बात करेंगे, ये Hydraulic में, बराबर। सबसे पहले कौन सा है? ये है यूनिडायरेक्शनल एंड फिक्स स्पीड के लिए ओके ये फ़र्स्ट वाला जो है वो है यूनिडायरेक्शनल और फिक्स स्पीड, यानी ये ये सिंबल रहेगा ओके यहाँ पे यूनिडायरेक्शनल यानी एक ही डायरेक्शन में only one directional one direction इसलिए इसको बोलते हैं यूनिडायरेक्शनल एंड स्पीड यहाँ पे फिक्स है, इसके लिए सिंबल है, ठीक है। अभी जो ये जो है अगेन उसको क्या बोलेंगे? Bi directional and fix speed okay ये है बाई डायरेक्शनल यानी दो डायरेक्शन में ये फ्लूइड को फ्लो करने देगा और स्पीड यहाँ पे फिक्स रहेगी ओके तो ये है hydraulic motors and pneumatics motors के बारे में बराबर सिंबल से। हम लोगों ने जो आगे देखा वो क्या था? पंप एंड कंप्रेसर का था। ये समझो कि मोटर के बारे में। तो समझो मोटर और पंप दोनों ऑलमोस्ट symbols ऑलमोस्ट सेम रहेंगे, ठीक है? क्योंकि पंप और मोटर दोनों समझो कि एक एक ही सिस्टम और एक ही सिंबल पे काम करते हैं, ठीक है? एक ही सिंबल जैसे होते हैं, समझो। यहाँ पे यूनिडायरेक्शनल जो है, बराबर, और वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट था और यहाँ पे स्पीड है, चीज़ दोनों सेम ही रहेगी, समझो, ठीक है? तो पंप और मोटर दोनों एक ही है इसलिए, ठीक है? अभी नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग, okay unidirectional and variable speed तो सेम सिस्टम वेरिएबल स्पीड के लिए हम लोगों ने देखा था वैसे, ओके वेरिएबल स्पीड के लिए क्या था? एरो था, ठीक है? और समझो कि bi directional and variable speed, ठीक है? और पंप, समझो Hydraulic मोटर और एयर मोटर दोनों सेम ही होते हैं वैसे, Hydraulic पंप और air pump sorry air pump दोनों ऑलमोस्ट सेम जैसे ही होते हैं, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे सिंबल में डिफरेंस ये रहेगा कि यहाँ पे ब्लैंक रहेगा दोनों जगह पे और यहाँ पे डार्क रहेगा, ठीक है। तो ये दोनों, ये इतना ही डिफरेंस है दोनों के बीच में, ठीक है। तो यूनिडायरेक्शनल के लिए और वेरिएबल स्पीड के लिए, ओके, हम हमारे पास वेरिएबल स्पीड के लिए सिंबल है ये, ओके। यूनिडायरेक्शनल के लिए हम लोगों हमारे पास सिंबल का क्या था, ये वाला, ये सिंबल था, और वेरिएबल स्पीड, ओके। देन अभी बाई डायरेक्शनल के लिए ये रहेगा, ये है बाई डायरेक्शनल और वेरिएबल स्पीड, ओके।
ये symbols हैं और ये हम लोगों को याद रखना है वैसे, बराबर। symbols याद रखना बहुत ज़रूरी है। अगर हम लोगों को कोई भी hydraulic सर्किट इवोल्यूट करनी है तो उसके लिए हम लोगों को symbols को याद रखने पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। ओके, अभी हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट सिलेंडर के बारे में। ओके, सिलेंडर के symbols के बारे में। ओके ओके, तो अभी सिलेंडर्स के बारे में बात करेंगे हम लोग, बराबर। तो यहाँ पे क्या है कि समझो सिलेंडर्स सिंगल एक्टिंग सिलेंडर्स हैं। यहाँ पे चार तरीके के सिलेंडर हम लोगों को ए बी सी डी दिख रहा है, बराबर। यहाँ पे फर्स्ट वन जो है वो है वो है सिंगल एक्टिंग सिलेंडर। बराबर, ये समझो बेसिक ये सब कुछ सिंगल एक्टिंग डबल एक्टिंग ये सब कुछ हम लोग ऑलरेडी पढ़े हुए हैं वैसे, बराबर। पर सिंगल एक्टिंग सिलेंडर की बात करें तो यहाँ पे समझो एक ही जगह पे मूवमेंट है यहाँ पे, बराबर। तो ये सिंगल एक्टिंग सिलेंडर के बारे में बात करेंगे हम लोग, बराबर। ओके, तो सिंगल एक्टिंग जो सिलेंडर है उसमें समझो कि spring return type, spring return symbol cylinder क्या होता है कि यहाँ पे समझो उस सिलेंडर के वन एंड पे Spring होती है। जैसे ही समझो सिलेंडर फॉरवर्ड मूवमेंट करता है ऑटोमेटिकली बैकवर्ड मूवमेंट उसकी हो जाती है then after. Okay, तो ये spring acting spring return type की जो जो सिलेंडर है उसमें क्या होता है, ये समझो हम लोग सिंबल हम लोग ड्रॉ करके देखें, बराबर। ये ओके, यहाँ पे समझो कि हमारा सिलेंडर है, ठीक है, तो यहाँ पे Spring होती है, ठीक है, बस ऐसा ही सिंबल है जो उसको रिटर्न कर देता है वापस, ठीक है। यह है spring return type. Okay, then single acting cylinder में हम लोग देखें एक, एक दूसरा वो है gravity type. Okay, gravity type यानी समझो वो ग्रेविटी टाइप क्या होता है, समझो अगर कोई भी चीज़ समझो कि उसको मैं बोलूँ बराबर, तो अगर कोई भी चीज़ लटक रही है समझो ऐसे, तो ये समझो नीचे क्या हो रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो वो कैसा होता है ग्रेविटी टाइप, यानी समझो कि वो समझो ऐसे ये डायरेक्शन में हो, समझो ये ग्रेविटी टाइप है, ठीक है। तो इसका सिंबल इस तरह से है, यानी जो पिस्टन है वो ग्रेविटी के कारण मूव कर रहा है, समझो बराबर। रिटर्न टाइप ग्रेविटी जो रिटर्न हो रहा है वो ग्रेविटी के कारण हो रहा है, ठीक है। ओके, ऐसे ही हम लोग डिस्कस करेंगे next double acting cylinder. Double ये, ये सिंगल एक्टिंग है, वैसे ही डबल एक्टिंग सिलेंडर के बारे में, बराबर। तो क्या होता है डबल एक्टिंग सिलेंडर, ये है, ये रहा हमारा डबल एक्टिंग सिलेंडर। यहाँ पे दो पिस्टन रोड होते हैं समझो डबल एक्टिंग में, बराबर। तो उसका सिंबल ये रहेगा कि दो पिस्टन रोड रहेंगे, ठीक है। और ये सिंगल सिंगल रोड टाइप जो है वो सिंगल रोड टाइप रहेगा, समझो। यहाँ पे डबल एक्टिंग सिलेंडर क्यों है ये, क्योंकि समझो यहाँ पे फॉरवर्ड मूवमेंट में यहाँ ये वाल ओपन रहेगा, बैकवर्ड मूवमेंट में ये वाल ओपन क्लोज होता रहेगा, ठीक है। इसलिए ये सिंगल रोड एंड टाइप है, ठीक है। ओके, ये डबल एक्टिंग सिलेंडर के बारे में बात हुई, ठीक है। अभी रोटेटिंग सिलेंडर के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो जो रोटेटिंग सिलेंडर है, तो यहाँ पे सिलेंडर जो है वो समझो कि हमारा जो सिलेंडर है ये हमारा ये हमारा सिलेंडर है, बराबर। तो ये सेंटर में उसका सिलेंडर जो रोड है, बराबर, तो ये रोटेट करता रहे, करता है, जैसे मूवमेंट होगा उस हिसाब से रोटेट करता रहेगा। तो ये रोटेटिंग सिलेंडर टाइप है, यहाँ पे हम लोगों को दिख रहा है, ठीक है, बराबर। यहाँ पे जो सिलेंडर है वो हमारा रोटेट कर रहा है, ठीक है, ओके। अभी नेक्स्ट है cylinder with cushioning, okay, cylinder with cushioning, cushioning जो है बराबर, उसके लिए ये सिंबल है, बराबर, सिलेंडर विथ कुशनिंग के बारे में। तो अगर ये सिलेंडर है उसके दोनों साइड कुशन लगे हुए हैं, okay, then after arrow, okay, तो ये है सिलेंडर विथ कुशनिंग, ओके, उसके लिए ये हो गया सिलेंडर्स के बारे में। जनरली चार तरीके के सिलेंडर यूज होते हैं, single acting, then double acting cylinder, rotating cylinder and then cylinder with cushioning, okay. अभी नेक्स्ट डिस्कशन करेंगे वाल के। ये सब कुछ डिटेलिंग में अभी समझो, अब हम लोग जैसे जैसे Hydraulic सर्किट इवोल्यूट करते जाएँगे उसमें डिटेलिंग में आएगा, ओके। पर अभी समझो कि हम लोग बेसिक डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे बेसिक symbols हैं Hydraulic सर्किट्स के, ओके। तो हम लोग थोड़े धीरे, थोड़े फटाफट इसको डिस्कस करेंगे क्योंकि Hydraulics ये बेसिक अभी इनिशियली जानना ज़रूरी इसलिए, ठीक है। अभी नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग वाल, यानी प्रेशर कंट्रोल वाल के बारे में बात करेंगे, ओके, कि वाल कैसे, कैसे, किस, किस किस तरीके के वाल होते हैं, यूज होते हैं Hydraulic में, ओके, तो और उसके symbols क्या है, ओके। तो नेक्स्ट बात करेंगे, ये है प्रेशर कंट्रोल वाल। ये ऐसा देखो, ये जीटीयू में पूछा गया है 2016 में कि कौन से कौन से तरीके के वाल है और उसके symbols, ओके। तो explain pressure control valve and उसके then उस, उसके जो symbols है वो ड्रॉ करो। वो सेवन मार्क्स में पूछा गया था। करीबन समझो कोई पाँच तरीके के वाल, प्रेशर कंट्रोल वाल है, उसके सिंबल सिर्फ ड्रॉ करने थे और सेवन मार्क्स में, ओके। जीटीयू विंटर में पूछा गया क्वेश्चन है, ओके। तो सबसे पहले बात करेंगे प्रेशर रिलीफ वाल, ओके। तो प्रेशर रिलीफ वाल, वाल के लिए समझो ये सिंबल है, ओके। प्रेशर रिलीफ वाल के लिए ये सिंबल है, बराबर। एक समझो कि एक रेक्टेंगल, ये डायरेक्शन, ओके, then ये वन, ओके, प्रेशर रिलीफ के लिए, ओके, और ये डायरेक्शन है प्रेशर रिलीफ वाल के लिए, ठीक है, okay. Then sequence valve with reverse free flow, okay, sequence valve with reverse free flow, उसके लिए सिंबल है, ओके। ये symbols जो प्रेशर रिलीफ वाल है उसकी तरह ही है, ओके, पर यहाँ पे जो रिवर्स फ्री फ्लो है तो ये उसके लिए एक एक्स्ट्रा लाइन यहाँ पे दी गई है, समझो, ओके।
Okay, then pressure reducing valve, pressure reducing valve ये, ये जो वाल है बराबर, उसको हम लोग अगर 90 डिग्री पे मूवमेंट कर दे बराबर, तो सेम वाल सब सेम ही रहेंगे, आपको एक ही याद रखने, उसके थोड़े थोड़े से जो अटैचमेंट में जो डिफरेंस है वो ही चेंज करना है। ओके, तो अभी बात करेंगे next, okay, pressure sequence, pressure reducing valve के बारे में। प्रेशर रिड्यूसिंग वाल है वो जो प्रेशर रिलीफ वाल है, वाल है हमारा बराबर, उसको हम लोग नाइन समझो कि भाई 90 डिग्री पे मूव करा देते हैं बराबर, उसको टेढ़ा कर देते हैं बराबर, तो वो हो जाएगा pressure reducing valve. Okay, then unloading valve, okay, unloading valve ये है बराबर, ये है अनलोडिंग वाल। अभी देन बात करेंगे counter balance valve. Okay, counter balance valve जो है वो है समझो sequence, sequence valve with reverse free flow हम लोगों ने देखा, वो ही वाल है, उसको अगर समझो हम लोग 90 डिग्री पे मूव करा दे तो वो काउंटर बैलेंस वाल हो जाएगा। ओके, यानी समझो कि थोड़ा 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 डिफरेंस है वाल में। ओके, अभी नेक्स्ट बात करेंगे okay directional control valve. Okay, अगर डायरेक्शन को कंट्रोल करना है तो डायरेक्शनल कंट्रोल वाल की ज़रूरत पड़ती है समझो, तो उसके लिए बहुत सारे वाल यहाँ पे दिए हुए हैं बराबर। एक बात करेंगे सबसे पहले बराबर, वो है okay check valve. Check valve हम लोगों ने समझो कि बहुत सारी जगह पे सुना है। चेक वाल का जो चेक वाल जो है बराबर, ये हमारा है चेक वाल। ओके, उसका सिंबल है ऐसे। ओके, ये है चेक वाल का सिंबल है। ओके, अभी बात करेंगे टू बाई टू वाल। ये सब समझो कि टू बाई टू के बोलते हैं, टू बाई थ्री बार वाल बोलते हैं, four by two valve, four by three valve, तो इसमें जो डिफरेंस है बराबर वो मैं आपको समझाता हूँ। तो two by two valve has two state बराबर, उसमें टू स्टेट है बराबर, and is therefore represent by two adjust two adjust square. In each square is show how the medium can flow between the pots. Okay, कि जो समझो दो, दोनों जो समझो कि कौन से मीडियम में फ्लो हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे दो मीडियम है फ्लो करने के लिए between the pots. Okay, this is done with arrows. Okay, ये एरोस के एरोस के ऊपर होता है, ठीक है, कि भाई कौन से मीडियम में ये टू बाई टू वाल यहाँ पे जो है बराबर, टू बाई टू वाल के बारे में बात करें, यहाँ पे ये two, two by two वाल है बराबर। ओके, वैसे ही समझो ये बात करेंगे थ्री बाई टू वाल, ओके, तो थ्री बाई टू समझो जो है बराबर, ये way pneumatic valve has three connection ports, यहाँ पे तीन कनेक्शन पोर्ट होते हैं बराबर, थ्री कनेक्शन पोर्ट्स हैं। Okay, and two states, okay two state, यहाँ पे समझो जो है, जो यहाँ पे टू जो है फर्स्ट टू है बराबर, वो है समझो जो फर्स्ट टू है वो है कनेक्शन पोर्ट्स, ओके, एंड जो सेकंड है टू है वो है स्टेट। यहाँ पे थ्री कनेक्शन पोर्ट्स है और टू स्टेट्स है। ओके, वैसे यहाँ पे चार connection ports, two states. Okay, ऐसे ये, ये हिसाब से वाल होते हैं। ओके, तो the three by two way pneumatic valve has three connection ports and two state, यानी समझो कि ये three by two, two by two ये कनेक्शन पोर्ट्स और स्टेट्स के बारे में है वैसे बराबर। ऐसे फोर बाई टू वाल, ये फोर बाई टू वाल है, ठीक है। देन समझो ये है, ये, ये हमारा फोर बाई टू वाल है, ओके, और then four by three valve, okay, ये समझो अलग अलग वाल के टाइप्स है, ओके, ये हमको याद रखना है वैसे। Okay, types of mid positions, okay, तो समझो कि वाल की जो मिड पोजीशंस है उसके बारे में बात करेंगे। तो ये ओपन सेंटर है बराबर, यहाँ पे ओपन सेंटर वाल है, तो ये एकदम समझो कि वे एकदम कोई भी सेंटर, तो सब सेंटर्स ओपन है उसके। सेकंड वन है वो है क्लोज सेंटर बराबर, ये है क्लोज सेंटर बराबर। देन टेंडम सेंटर, ओके, ये है टेंडम सेंटर बराबर। यानी समझो कि सेंटर्स के हिसाब से वाल की पोजीशन यहाँ पे दी हुई है बराबर। ओके, तो टेंडम सेंटर क्या है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा सा डिस्कस करते हैं हम लोग। ओके, तो ये है टेंडम सेंटर, यानी समझो एक, एक साइड पे पूरा सेंटर है बराबर। Okay, tandem centre valve lets the pump unload while blocking cylinder ports. Okay, वहाँ ये समझो कि सिलेंडर पंप को अनलोड करने के लिए वाल यूज होते हैं। ओके, देन रीजनरेटिव सेंटर, ये है हमारा रीजनरेटिव सेंटर वाल। ओके, अभी नेक्स्ट बात करेंगे। ओके, यानी समझो ये था पूरा वाल के बारे में। अभी अभी समझो कि नेक्स्ट बात है वो है float centre. Okay, float centre यहाँ पे है नहीं, दिखाया गया नहीं है। ओके, तो अभी बात करेंगे next float centre. Float centre तो उसका सिंबल किस हिसाब से होता है, ये ओके, थोड़ा डिफरेंस, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है वैसे वाल के हिसाब से, बराबर। ये है हमारा, यहाँ पे जो रेक्टेंगल है वो ऊपर की साइड आएगा, बराबर, और जो वाल है वो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आएगा। ओके, रिजनरेटिव सेंटर में वाल यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आएगा। ओके, ये है फ्लोट सेंटर वाल। अभी नेक्स्ट बात करेंगे, okay, five by two valve. अभी जस्ट हम लोगों ने बात करी फाइव बाई टू वाल, ऐसे जैसे three by two, four by two, ऐसे फाइव बाई टू वाल। ओके, तो जो थ्री बाई टू के बारे में हम लोगों ने बात करी, फाइव बाई टू में, समझो कि ये जो भी वाल है बराबर सेम सिस्टम सेम ही रहेगी, बराबर। तो पर यहाँ पे क्या होगा, ये डायरेक्शन है, बराबर, डिवाइडर, ओके, देन यहाँ पे उल्टी डायरेक्शन, ओके, इसकी मिरर इमेज, ओके, और ये दोनों यहाँ पे वाल रहेंगे। ओके, ये हमारा है फाइव बाई टू वाल। ये सब वाल्स के जो डायग्राम है वो बुक में दिए हुए हैं, मैंने बुक्स में से ही लिए हुए हैं। ओके, तो ये वाल्स, ये समझो ये हमको याद कर लेना है, ये जो वाल है। अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे फ्लो कंट्रोल वाल, बराबर। थोड़ा सा ये वाल जो है वो बोरिंग है वैसे, बराबर, जानने के लिए थोड़ा इतना इंटरेस्ट आपको नहीं रहेगा, क्योंकि ये सब कुछ चीज़ें याद रहे, याद करनी है इसलिए, याद, याद रखनी है इसलिए, बराबर, क्योंकि ये समझो कि कोई थियरी नहीं है कि हमको उसमें इंटरेस्ट आ जाए, बराबर। ये जो चीज़ें हैं वो पूरी रट लेनी है, याद करने की चीज़ें हैं कि भाई ये वाल कंट्रोल के लिए ये समझो ऐसा सिंबल क्यों, तो ये फिक्स है, समझो ये, ये फिक्स है, ये ये सब symbols है सबके लिए, वो फिक्स है, वो हम अपने हिसाब से चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हम लोगों को याद कर लेने हैं। नेक्स्ट टाइम हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे फ्लो कंट्रोल वाल्व के बारे में, then methods of operation of control valves, okay, ये सब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में फटाफट डिस्कस कर लेंगे वैसे, बराबर। इसमें इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानने जैसा कुछ है नहीं, ओके, वो Hydraulic सर्किट के लिए है, ओके। तो थैंक यू फ्रेंड्स।